हेलो दोस्तों, नमस्कार। स्वागत है आप सबका आपके अपने यूट्यूब चैनल STUDY CAFE पे। दोस्तों, रूस यूक्रेन युद्ध शुरू होने के बाद भारत रूसी कच्चे तेल का सबसे बड़ा खरीदार बन गया, क्योंकि रूस ने उसे रियायती दरों पर तेल बेचा। भारतीय रिफाइनरियों को भी रियायती रूसी तेल से बड़ा लाभ हुआ, लेकिन अब स्थिति बदल रही है। रूस भारत को सस्ता तेल तो दे रहा है, लेकिन उस तेल पर शिपिंग दरें सामान्य से दो गुना अधिक चार्ज कर रहा है। इस कारण भारत की रिफाइनरियों को रूसी तेल से मिलने वाला लाभ काफ़ी कम हो गया है। दोस्तों, समाचार एजेंसी पीटीआई ने बताया कि तेल की शिपिंग के लिए रूसी संस्थाएँ जितना चार्ज कर रही हैं, वो अपारदर्शी और सामान्य से काफ़ी अधिक है। मामले के जानकार लोगों ने बताया कि रूस भारत की रिफाइनरियों को अमेरिका और पश्चिमी देशों की तरफ़ से रूसी तेल पर लगाए गए प्राइस कैप 60 डॉलर प्रति बैरल से कम कीमत पर तेल बेचता है। लेकिन बाल्टिक सी और ब्लैक सी से पश्चिमी तट तक डिलीवरी के लिए 11 अमेरिकी डॉलर से 19 अमेरिकी डॉलर प्रति बैरल के बीच चार्ज करता है, जो सामान्य दर से दो गुना है। दोस्तों, रूसी बंदरगाहों से भारतीय बंदरगाहों तक शिपिंग लागत 11 से 19 डॉलर प्रति बैरल है, जो इतनी ही दूरी की शिपिंग लागत से काफ़ी अधिक है। पिछले साल फरवरी में यूक्रेन पर रूसी आक्रमण के बाद रूसी तेल पर अमेरिका समेत पश्चिमी देशों ने प्रतिबंध लगा दिया था और धीरे धीरे इसे खरीदना बंद कर दिया था। रूस ने इसे देखते हुए अपना कच्चा तेल यूराल ब्रेड से कम कीमत पर बेचना शुरू कर दिया। भारत ने भी भारी मात्रा में रूसी कच्चा तेल खरीदना शुरू किया, जो अब तक जारी है। रूस यूक्रेन युद्ध से पहले जहाँ भारत रूस से महज दो फ़ीसद कच्चा तेल खरीदता था, अब यह बढ़कर 44 फ़ीसद हो गया है। लेकिन रूसी तेल पर भारत को मिलने वाली छूट में भारी गिरावट देखी गई। भारत को जहाँ पहले रूसी तेल पर 30 डॉलर प्रति बैरल की छूट मिलती थी, अब वो घटकर चार फ़ीसद हो गई है। रिपोर्ट के मुताबिक रूसी तेल पर छूट की कमी इसलिए आई क्योंकि Indian Oil Corporation, Hindustan Petroleum Corporation Limited, Bharat Petroleum Corporation Limited, Mangalore Refinery and Petrochemicals Limited और एचपीसीएल मित्तल एनर्जी लिमिटेड जैसी सरकारी तेल रिफाइनरियाँ और प्राइवेट रिफाइनरियाँ रिलायंस इंडस्ट्री और नायरा एनर्जी लिमिटेड रूस के साथ तेल को लेकर अलग अलग बातचीत कर रही हैं। दोस्तों, जानकारी के मुताबिक सरकारी रिफाइनरी कंपनियाँ प्राइवेट रिफाइनरियों से मिलकर बात करती तो रूस तेल पर मिलने वाली छूट बढ़ सकती है। भारत में हर दिन 20 लाख बैरल रूसी तेल आयात होता है, जिसमें से 60 फ़ीसद तेल सरकारी कंपनियाँ खरीदती हैं। युद्ध शुरू होने के बाद भारत की तरह ही चीन ने भी भारी मात्रा में रूसी तेल की खरीद शुरू की थी, लेकिन अब वो इलेक्ट्रॉनिक गाड़ियों पर ज़ोर दे रहा है। चीन की अर्थव्यवस्था भी कुछ ठीक नहीं है, जिस कारण तेल की मांग कम हुई है। सूत्रों का कहना है कि ऐसी स्थिति में भारत की रिफाइनरी कंपनियाँ मिलकर अच्छी छूट हासिल कर सकती हैं।
लेकिन चीनी मांग कम हुई और भारत, लेकिन चीनी मांग कम हुई और यूरोप से रूस तेल नहीं खरीद रहा। चीनी मांग कम हुई और यूरोप रूस से तेल नहीं खरीद रहा, इसलिए रूस के लिए भारत एकमात्र ऐसा बाज़ार है जहाँ तेल की मांग बढ़ रही है। अगर प्राइवेट और सरकारी रिफाइनरी एक साथ मिलकर बात करें तो रूसी तेल पर बड़ी छूट हासिल की जा सकती है। दोस्तों, इंडियन ऑयल कॉरपोरेशन एकमात्र ऐसी भारतीय कंपनी है जो रूस से एक फिक्स डील के तहत तेल खरीद रही है। भारत की बाकी रिफाइनरियाँ टेंडर के आधार पर रूसी तेल की खरीदारी कर रही हैं। पिछले साल फरवरी तक भारत रूसी तेल का छोटा आयातक था। फरवरी 2022 तक 12 महीनों में भारत ने प्रतिदिन लगभग चौवालीस हजार पाँच सौ बैरल तेल खरीदा था, लेकिन अब इस खरीद में भारी उछाल आया है। कुछ महीनों पहले भारत ने रूसी तेल की खरीद में चीन को भी पीछे छोड़ दिया था। दोस्तों, भारत की रिफाइनरियाँ डिलीवरी के आधार पर रूस से कच्चा तेल खरीदती हैं, जिससे शिपिंग और बीमा ज़िम्मेदारी रूस पर आ जाती है। उन्होंने बताया कि रूसी तेल के लिए शिपिंग और बीमा दर रूस की तीन छोटी एजेंसियाँ करती हैं, जिसका स्वतंत्र रूप से मूल्यांकन नहीं किया जा सकता और यह अपारदर्शी रहता है। दोस्तों, रूसी तेल यूराल की कीमत, उसके शिपिंग और बीमा की कीमत मिलाकर रूसी तेल की वास्तविक कीमत 70 से 75 डॉलर प्रति बैरल होती है। रूस तेल राजस्व का एक बड़ा हिस्सा उन तीन एजेंसियों को जाता है जो तेल की शिपिंग और बीमा का काम देखती हैं। दोस्तों, अमेरिका और पश्चिमी देशों ने यूक्रेन में अपने युद्ध को जारी करने की रूस की क्षमता को कम करने के मकसद से रूसी तेल पर प्राइस कैप लगा दिया था। दोस्तों, इसके तहत तय हुआ था कि ये देश रूसी तेल के लिए अपने समुद्री रास्ते का तभी इस्तेमाल होने देंगे जब उसे प्राइस कैप या उससे नीचे पर खरीदा जाएगा। ये देश कुल समुद्री बीमा का 90 फ़ीसद बीमा करते हैं। दोस्तों, इस बीमा को पाने के लिए रूस अपने अपने बिल में तेल की कीमत 60 डॉलर या उससे कम रखता है। शिपिंग और बीमा के लिए रूसी तेल के खरीदारों को उसकी तीन एजेंसियों के कहे अनुसार अधिक पैसा देना पड़ता है। तो thank you so much guys for watching the video. Like, share and subscribe the channel.